So hello everyone, welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे आप html का सिर्फ यूज़ करके एक फॉर्म को डिज़ाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं css बिल्कुल नहीं यूज़ करूंगा, सिर्फ फॉर्म्स यूज़ करूंगा और आपको बताऊंगा कुछ ऐसे इनपुट टैग्स जिसको आप अपने फॉर्म्स में डालेंगे तो आपकी फॉर्म्स की जो ब्यूटी है विदाउट css भी काफ़ी बढ़ जाएगी। तो ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। सबसे पहले हम एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं। फोल्डर, ये फोल्डर मैं बना रहा हूँ, इसको मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा इसकी लिंक। मान लीजिए इसका नाम रख देते हैं HTML, only HTML का इसमें हम यूज़ करेंगे। तो इसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने विजुअल स्टूडियो कोड में और ये कुछ तरीके से हमारा इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाएगा। सबसे पहले हम एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं, इसमें टेक्स्ट फाइल एक क्रिएट करते हैं। इसमें मैं काफ़ी सारे इनपुट टैग्स आपके लिए लेकर आया हूँ, उनको मैं कमेंट्स में भी दे दूंगा, आप वहाँ से भी इनपुट टैग्स को यूज़ कर सकते हैं। इन्हीं इनपुट टैग्स का हम लोग रेफरेंस लेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एक इनपुट टैग्स अपने पुश कर देते हैं इसके अंदर। तो ये हमारे कुछ इनपुट टैग्स हैं, इनको मैं बाद में देखूंगा, पहले अब एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं हम लोग। कॉन्टैक्ट फॉर्म आज हम लोग एक बनाते हैं, contact form dot H T M L. चलिए ये एक हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म बन गया। अब सब सबसे पहले हम एक बॉयलर प्लेट कोड इंसर्ट कराएंगे। तो ये हमने इंसर्ट कराया, यहाँ पे हम कॉन्टैक्ट फॉर्म इसका नाम रख देते हैं। और अब हम फॉर्म बना रहे हैं तो बॉडी के अंदर जाहिर सी बात है हम एक फॉर्म एलिमेंट लेंगे। फॉर्म एलिमेंट में अभी हम एक्शन बाद में देखेंगे। एक्शन होता है गेट और सेट, तो उसको हम बाद में देखेंगे कि एक्शंस का क्या काम होता है। पहले हम एक फॉर्म टैब बनाते हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं हमारा फॉर्म दिखेगा कैसा, तो उसके लिए चलते हैं हम लोग अपनी ड्राइंग विंडो पे। तो चलिए अब देखते हैं हमारा फॉर्म दिखेगा कैसा। उसके लिए सबसे पहले हमारा एक जो फॉर्म का लेआउट होता है वो इंसर्ट करा लेते हैं। यहाँ पे हमारा बेसिक सा रहेगा, यहाँ पे हमारा रहेगा नेम, जो यूज़र रहेगा उसका नेम रहेगा, और उसके बाद आ जाता है उसका father's name, then mother's name, basic information जो जो होती है वो हम लोग लेंगे। उसके बाद फ़ोन नंबर, उसके बाद उसके बाद क्या ले सकते हैं हम लोग, उसके बाद ईमेल ले लेंगे, ईमेल के बाद एड्रेस ले लेंगे, पहले जेंडर ले लेंगे, जेंडर के बाद डेट ऑफ बर्थ ले लेंगे, डेट ऑफ बर्थ के बाद हम लोग अब उसका एक एड्रेस भी ले सकते हैं, तो चलिए एड्रेस भी ले लेते हैं। एड्रेस में हम डिफाइन कर सकते हैं कि स्टेट कौन सा रहेगा और डिस्ट्रिक्ट कौन सी रहेगी इसमें, और डिस्ट्रिक्ट की स्पेलिंग, डिस्ट्रिक्ट कौन सी रहेगी, और क्या रह सकता है, पोस्टल कोड क्या रह सकता है। ये सब हम लोग बेसिक इन्फॉर्मेशन, इतना बड़ा हमारा फॉर्म रहेगा। यहाँ पे एक हेडिंग भी डाल देंगे। देखिए इसमें हम लोग html का यूज़ कर रहे हैं, तो ये मत सोचिएगा कि जैसा हम यहाँ दिखा रहे हैं वैसा ही फॉर्म दिखेगा, बट जो डिटेल्स हैं वो एज it is हम लोग इसके अंदर फॉर्म के अंदर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम लोग हेडिंग डाल देते हैं कॉन्टैक्ट फॉर्म, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरीके का कॉन्टैक्ट फॉर्म आएगा और यहाँ पर एक बटन रहेगा हमारा सबमिट का। तो ये पूरा इस तरीके का जो हमारा है वो रहेगा कॉन्टैक्ट फॉर्म। यहाँ पे हमारा हेडिंग रहेगी, then name tag, then father's name, then mother's name, ऐसे करके हम पूरा फॉर्म जो है वो डिज़ाइन कर लेंगे। चलिए अब हम चलते हैं अपनी coding विंडो पे। तो यहाँ पे हमने एक बेसिक फॉर्म एलिमेंट क्रिएट कर लिया था। अब देखिए हम लोग रेफरेंस लेना है। देखिए जब भी आप html का चीज़ कोई भी क्रिएट करें तो आप एक रेफरेंस लीजिए, आप पेन पेपर में ड्रॉ कर लें या तो माइंड में ड्रॉ कर लें। तो चलिए जैसे कि हमने यहाँ ड्रॉ कर लिया था, तो अब यही हम लोग रेफरेंस लेंगे। पहले name, father's name, mother's name, phone number और ईमेल तक हम लोग बनाते हैं। तो पी टैग से हम लोग इसको डिफाइन करेंगे। इसमें नेम ले लेते हैं और उसके बाद इसको कॉपी कर लेते हैं। इसको कॉपी करने के लिए क्या करना है, शिफ्ट ऑल्ट और डाउन बटन दबाएंगे, ये डुप्लीकेट हो जाएगा। अब यहाँ पे हम फादर्स नेम, यहाँ मदर्स नेम, यहाँ फादर्स नेम हो गया, मदर्स नेम हो गया, फ़ोन नंबर, और भी हमें चाहिए एलिमेंट्स, तो हम लोग काफ़ी सारे रेप्लिकेट कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या करना है इन सब का। यहाँ पे हम ईमेल, इसका काम नहीं है, इसको इरेज कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पे जेंडर, और जेंडर के बाद हम ले लेंगे, जेंडर के बाद एड्रेस, और एड्रेस के बाद अब हम देख लेते हैं, एड्रेस के बाद, एड्रेस से पहले हम लोग ले सकते हैं, चलिए बाद में ही ले लेते हैं, date of birth, of birth, ठीक है। तो इतने हमने एलिमेंट्स ले लिए हैं फॉर्म के अंदर। हमने क्या क्या क्रिएट कर दिया है, आइए अब हम देख लेते हैं एक बार इसको लाइव करके भी कि ऐसे कैसे हमारी दिख रही है वेबसाइट अभी के लिए। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो हमने पी टैग्स ले रखे थे नॉर्मल सब ऐसे ही है, हमने हेडिंग यहाँ पे नहीं डाली। तो यहाँ पे एक एच टू हेडिंग ले लेते हैं जिसमें हम लिख देंगे कॉन्टैक्ट फॉर्म।
तो हमने एक नॉर्मल सी हेडिंग दे दी है, इसमें ज़्यादा कुछ खास किया नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ भी कॉन्टैक्ट फॉर्म लिख कर आ गया। अब हमें इसमें वैल्यूज़ इंसर्ट करानी है, तो हम नेम के अंदर जाएंगे और यहाँ पे इनपुट लिखेंगे। इनपुट करते ही सजेशन आ जाएगा टेक्स्ट, क्योंकि हमें नेम जो है वो हमारा टेक्स्ट है तो हम टेक्स्ट दे सकते हैं। अब इसके अंदर मैं और भी बताऊंगा कैसे कैसे आपको करना है और चीज़ों को कैसे इंप्लीमेंट कराना है इसके अंदर। अब फादर्स नेम के अंदर हमें एक इनपुट टेक्स्ट कराना है, तो इनपुट हम करा लेते हैं। चलिए इनपुट इसमें भी हमारा टेक्स्ट ही रहेगा इसका फॉर्मेट, और मदर्स नेम में भी सेम ही इनपुट आएगा टेक्स्ट का, तो इसमें भी जल्दी से ले लेते हैं। देखिए यहाँ पे तो हमने तीन इनपुट टाइप के टेक्स्ट ले लिया। अब लेकिन फ़ोन नंबर है, इसमें टेक्स्ट तो होता नहीं है और टेक्स्ट डाले तो एरर आ जाए, तो इसलिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपल सा लिख सकते हैं इनपुट। इनपुट लिखने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट की जगह नंबर डाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप फ़ोन नंबर ही लेगा। ईमेल में हम लोग क्या कर सकते हैं, टाइप क्या कर सकते हैं इनपुट का, ईमेल कर सकते हैं। ये देखिए input, wait a second, input email, तो यहाँ पे हमारा ईमेल आ जाएगा। जेंडर, जेंडर हमारे पास दो होते हैं, एक होता है मेल, एक होता है फीमेल। तो हम उसके लिए एक ये कर सकते हैं कि लेबल दे दें और एक में मेल लिख दें, एक में फीमेल लिख दें और उसके आगे रेडियो बटन दे दें। जैसा कि हमने यहाँ पे आपको एक स्क्रिप्ट पेस्ट करवाई थी, यहाँ पे आप देख सकते हैं चेक बॉक्स दे रखा था और एक दे रखा था रेडियो। चेक बॉक्स का मतलब होता है मल्टीपल आंसर्स करेक्ट हो सकते हैं, रेडियो का मतलब हो सकता है सिर्फ सिंगल आइटम करेक्ट होगा। तो हम लोग यहाँ पे इनपुट टाइप रेडियो यूज़ करेंगे। अब हम बात करते हैं जेंडर को हमें कैसे इंप्लीमेंट कराना है। जेंडर का हमने एक पी टैग बना लिया है, उसके बाद हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इनपुट। इनपुट में हम लोग एक रेडियो ले लेंगे, रेडियो में मेल ले लेंगे। रेडियो का मतलब होता है एक ऑप्शन करेक्ट करवाना, तो वही हम कर रहे हैं। यहाँ पे हमने एक मेल ले लिया और एक दूसरा एक इनपुट टाइप बनाते हैं जिसका नाम रहेगा फीमेल। तो इसको हम लोग क्रिएट करते हैं एक बार, फीमेल, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं हमें कैसा आ रहा है। तो यहाँ पे जेंडर आ रहा है, तो हम लोग यहाँ पे मेल सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ हमारा बेसिक सा फॉर्म देख सकते हैं आप, क्रिएट हो गया है। फ़ोन नंबर में हम फ़ोन नंबर डाल पा रहे हैं, मदर्स नेम है। अब हम बात करते हैं एड्रेस और डेट ऑफ बर्थ की। डेट ऑफ बर्थ पे पहले हम आते हैं, फिर एड्रेस पे आएंगे। एड्रेस में हम लोग काफ़ी सारे ऑप्शंस क्रिएट करेंगे, तो उसको हम बाद में देखते हैं। डेट ऑफ बर्थ में हमें क्या करना है, डेट लेनी है, तो इनपुट टाइप हमारा क्या हो जाएगा, डेट हो जाएगा। सिंपल सा था, इसमें कुछ नहीं करना। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ के लिए बहुत शानदार सा एक डेट बटन आ गया। और इस फॉर्म को हमें सबमिट भी करना था, तो हम एक बटन क्रिएट कर लेंगे। बटन का मतलब होता है एक नॉर्मल सा बटन जो कि एक आप उससे एक्शन परफॉर्म करवा सकते हैं जब आप आगे css और जावास्क्रिप्ट सीखेंगे तब। तो अभी के लिए हम इसमें क्या कर सकते हैं, सबमिट। तो ये सबमिट बटन आ जाएगा हमारा। तो यहाँ हमारा बेसिक सा फॉर्म तो क्रिएट हो गया है, बस अब हमें एड्रेस ऐड कराना है। एड्रेस में देखिए मैं इसलिए आपको वेट कराया था क्योंकि एड्रेस में हम लोग काफ़ी चीज़ें ऐड करवाते हैं अभी। तो, तो आइए अब हम देखते हैं स्टेट को कैसे इंटर करवाना है। स्टेट के अंदर काफ़ी सारे स्टेट्स हैं इंडिया के अंदर, अब हम लोग उतनी वैल्यूज तो इंसर्ट नहीं करा सकते, बस दो तीन स्टेट्स का हम लोग नाम यहाँ पे मेंशन करते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या क्या क्रिएट करना होगा, एक ऑप्शन क्रिएट करना होगा कि आपको उत्तराखंड देना है, उत्तर प्रदेश देना है, क्या देना है। तो चलिए हम लोग एक ऑप्शन क्रिएट कर लेते हैं। ऑप्शन भी एक एट्रीब्यूट होता है html के अंदर। तो यहाँ पे हम लोग एक क्रिएट कर लेते हैं उत्तर प्रदेश, ठीक है। यहाँ पे हमने एक ऑप्शन क्रिएट करा और इसको रेप्लिकेट करते हैं, तीन चार राज्य हम लोग लेंगे। यहाँ पे जम्मू कश्मीर ले लेते हैं एक, यहाँ पे एक उत्तराखंड ले लेते हैं, और लास्ट वन आप कोई भी अपना राज्य दे सकते हैं, फिलहाल मैं चेन्नई देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमने ऑप्शन क्रिएट कर लिया है। और सबसे ज़रूरी बात, इसको रैप अप करना होगा सेलेक्ट कीवर्ड के अंदर। तो सेलेक्ट ले लिया हमने और इसको हमें जितने भी ऑप्शंस हैं एक बार मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको पेस्ट कर देना है सेलेक्ट के अंदर। यहाँ पे मैं थोड़ा सा प्रिटी कर देता हूँ अपने कोड को, दिखता है। तो यहाँ पे देखिए एड्रेस बाय डिफ़ॉल्ट हमारा उत्तर प्रदेश है और इसके सारे अंदर काफ़ी सारे ऑप्शंस जो है वो आ रहे हैं। तो यहाँ से हमने एक स्टेट सेलेक्ट कर लिया। बेसिक फॉर्म हमारा तैयार हो गया। यहाँ पे हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म, नेम आ रहा है, फादर्स नेम आ रहा है, मदर्स नेम आ रहा है, फ़ोन नंबर आ रहा है, ईमेल आ रहा है, एड्रेस में आ रहा है, कंट्री आप कौन सी सेलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे हमने सेलेक्ट कीवर्ड का यूज़ करा और यहाँ से आप सबमिट कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ बहुत ईजी है डालना, यहाँ से आप कैलेंडर पे क्लिक करिए, टॉगल करके आप डेट भी कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको ये जो फॉर्म बनाना है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आ गया होगा। और इसी तरीके की वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए इस वीडियो को। धन्यवाद।
खत्म। Bye bye, tata, good bye.